हेलो दोस्तों, StudyIQ पे आपका स्वागत है। मैं हूं आपका टीचर जो आपको सिखाऊंगा ब्लैक मनी अबॉलिशन के बारे में। तो ये वीडियो आप तक लेकर आ रहा हूं मैं आयुष सांघी। कल जैसा कि आप लोग जानते हैं, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिसीजन लिया गया था जहां पे ये कहा गया था कि 500 और 1000 के एग्जिस्टिंग नोट्स अब एग्जिस्टेंस में नहीं रहेंगे, डिसकंटिन्यू हो जाएंगे। और इस चीज़ को एक हिस्टोरिक मूव कहा गया था आफ्टर इंडिपेंडेंस, यानी कि आज़ादी के बाद this was considered to be a historic move. मैं आपको ये समझाऊंगा कि ये हिस्टोरिक मूव क्यों है, but why is it a historic move, this I will explain it to you in this video. मेरा नाम है आयुष सांघी। आइए समझते हैं इस अनाउंसमेंट को किस तरीके से करा जाता है। तो hello people, many of you must have thought about what this move is, कि क्या हुआ है, बैन कर दिया है या डिसकंटिन्यू करा है एक हायर डिनोमिनेशन नोट को, इसका मतलब एग्जैक्टली क्या है और इसके इम्प्लीकेशंस क्या होंगे, मतलब हम लोगों पे इसका क्या असर होगा, what will be the effect on consumer, ये हमें समझना है इसके थ्रू। तो जब हम कंज्यूमर पे इफेक्ट समझेंगे तो हमें एग्जैक्टली समझ में आएगा कि इसको किस तरीके से हैंडल करा जाए। तो अनाउंसमेंट किस तरीके से करी गई थी देखते हैं। सबका साथ सबका विकास, ये जैसा कि आप जानते हैं एक टैगलाइन है, एक मोटो है एनडीए गवर्नमेंट का, बीजेपी गवर्नमेंट का, जिसमें हम लोग गवर्नेंस और प्रोग्रेस दोनों पे ही फोकस करते हैं। इन चीजों को सशक्तिकरण के लिए, एम्पावरमेंट ऑफ द पुअर, गरीबों के सशक्तिकरण के लिए यूज करा जाता है, जिसकी वजह से हमें गवर्नेंस को और प्रोग्रेस दोनों को बेटर करना पड़ेगा, जिससे ट्रिकल डाउन इफेक्ट के तहत पुअर को भी फायदा हो। तो जितनी भी स्कीम्स गवर्नमेंट ने आज तक लॉन्च करी हुई हैं, सबका एक ही ऑब्जेक्टिव है, सबका साथ सबका विकास। चाहे वो फार्मर्स का बेनिफिट हो, चाहे वो गरीबों का बेनिफिट हो, किसी का भी बेनिफिट हो। इसी के दौरान, इसी के मद्देनजर रखते हुए करप्शन और ब्लैक मनी कुछ ऐसी बीमारियां हैं जो कि रूटेड हैं हमारी कंट्री में, हमारे कल्चर में, हमारे लोगों में, जो इन चीज़ों को कामयाब होने से रोक रही हैं। तो सबका साथ सबका विकास इस चीज़ को रोकता है। इसी चीज़ को रोकने के तहत अनाउंसमेंट बहुत इंपॉर्टेंट किया गया था। सबसे पहला अनाउंसमेंट जो आप लोग ऑलरेडी जानते हैं हुआ क्या है, मुझे दोबारा दोहराने की जरूरत नहीं है, लेकिन मैं आपको सिर्फ एक चीज़ बताना चाहता हूं कि नोट्स जो हैं वो बैन नहीं किए गए हैं। Notes are not being banned, they are not being banned. तो चाहे 500 की बात हो, चाहे 1000 की बात हो, नोट्स को बैन नहीं किया जा रहा है। कंफ्यूज्ड? क्यों कंफ्यूज हो रहे हो भाई? कंफ्यूजन आपका दूर करते हैं। बैनिंग का क्या मतलब होता है, डिसकंटिन्यू करने का क्या मतलब होता है, दोनों ही चीजें मैं आपको क्लियर करता हूं। जब गवर्नमेंट ये कहती है कि हम लोग डिसकंटिन्यू कर रहे हैं, डिसकंटिन्यू करने का मतलब होता है कि इस पर्टिकुलर नोट को अब आप यूज नहीं कर सकते, you can not use this particular note, not use this note, it is not usable. इसको बोलते हैं डिसकंटिन्यू।
बैन का मतलब होता है कि नोट ही हटा दिया गया है इस डिनोमिनेशन का। तो पांच सौ रुपए का नोट नहीं हटाया गया है, ये वेरी मच इन एग्जिस्टेंस है। बस पुराने नोट्स को डिसकंटिन्यू करके नए नोट्स को, new notes of 500 are being introduced, ये चेंज किया गया है, जिसको हम लोग प्रॉपरली बैन की डेफिनेशन में नहीं डाल सकते। तो इस चीज को ध्यान रखें कि बैनिंग में पांच सौ रुपए के नोट को डिसकंटिन्यू किया गया है और उसकी जगह नए नोट को इंक्लूड किया गया है। हजार के नोट को कंप्लीटली डिसकंटिन्यू कर दिया गया है और उसकी जगह दो हजार एक हायर डिनोमिनेशन का नोट मार्केट में आता है। तो अनाउंसमेंट करी गई थी कि आठ नवंबर से आठ नवंबर दो हज़ार सोलह रात्रि बारह बजे ऑनवर्ड्स हजार के और पांच सौ रुपए डिनोमिनेशन के जो पुराने नोट हैं वो लीगल टेंडर नहीं कहलाएंगे। तो ये एक नया नाइन इलेवन कहलाया जाएगा, नौ नवंबर का दिन। तो नाइन इलेवन के तहत ये चीजें एप्लीकेबल नहीं होंगी, पांच सौ और हजार के पुराने नोट एप्लीकेबल नहीं होंगे। इसकी जगह दस नवंबर से आपको पांच सौ रुपए के नए डिनोमिनेशन के नोट्स या पांच सौ रुपए के ही डिनोमिनेशन के नए नोट्स आपको मिलेंगे बैंकों से, आप बैंक से जाके ले सकते हो। तो इस चीज को अनाउंस किया गया था। आज नौ नवंबर है और आज से ही नए नोट्स या पुराने नोट्स एप्लीकेबल नहीं है, नए नोट्स कल ऑनवर्ड्स एप्लीकेबल होना शुरू हो जाएंगे। लेकिन इसी के साथ साथ मैं आपको यह भी बता दूं कि जो लोअर डिनोमिनेशन के नोट्स हैं, नोट्स ऑफ लोअर डिनोमिनेशन, जैसे कि सौ रुपए का नोट, पचास, बीस, दस रुपए, पांच रुपए, दो रुपए, एक रुपए और सारे के सारे सिक्के, all coins will continue to be valid, ये वैलिड रहेंगे। तो ले देखे अगर इनवैलिडिटी या डिसकंटिन्यूएंस है तो वो हायर डिनोमिनेशन है फाइव हंड्रेड और वन थाउजेंड के नोट से तहत। सिर्फ और सिर्फ ये चेंज हुआ है। ये चेंज भी काफी बड़ा चेंज है। इसके तहत जो भी दिक्कत आएगी उसे टेम्पररी दिक्कत मानिए, उसे परमानेंट दिक्कत मत मानिए, लेकिन इसका जो पर्पस है, इसकी जो वजह है वो बहुत बड़ी है, हम लोगों से बड़ी है। इसलिए मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि आप पैनिक ना करें किसी भी तरीके से, डू नॉट पैनिक, घबराएं ना, क्योंकि रिलीफ अनाउंसमेंट करा प्रधानमंत्री ने, जिसके तहत उन्होंने ये बोला कि आपके पास पचास दिन है, आपके पास मात्र पचास दिन है दस नवंबर से तीस दिसंबर तक। आई रिपीट, आप लोगों के पास पचास दिन है दस नवंबर दो हज़ार सोलह से तीस नवंबर दो हज़ार सोलह मिडनाइट तक, जब तक बैंकिंग आवर्स ऑन रहते हैं, कि आप अपने पुराने पाँच सौ के नोट और हज़ार के नोट बैंक में डिपॉजिट करवा सकते हैं, किसी भी बैंक की ब्रांच में या पोस्ट ऑफिस में डिपॉजिट करवा सकते हैं। तो ये पचास दिन का अनाउंसमेंट दिया है, इसी को एक रिलीफ मेजर का नाम दिया जाता है, जिसकी वजह से इसको पैनिक ना, ना करें आप लोग, आप जाके डिपॉजिट करवा सकते हैं। तो अगर आपकी इनकम एक बिल्कुल प्रॉपर सूत्रों से आई है, अगर प्रॉपर सोर्सेज से है और आपने डिक्लेयर करनी थी वो इनकम, तो आप जाके बैंक में डिपॉजिट करवाएं, कोई तकलीफ की बात नहीं होगी। It will not be of any any problem. तो जैसा कि मैंने आपको बताया, अनाउंसमेंट हुआ है दो हज़ार के और पाँच सौ के नए नोट इंट्रोड्यूस करे जाएंगे RBI द्वारा, Reserve Bank of India द्वारा।
इसी के दौरान, इसी के तहत मैं आपको ये भी बता दूं कि एटीएम से पैसा विड्रॉ करने की भी लिमिट है। आज 9 नवंबर का दिन और कल 10 नवंबर का दिन एटीएम्स बंद रहेंगे। आज बैंक हॉलिडे भी थी और एटीएम विड्रॉल्स 2000 रुपये प्रतिदिन तक लिमिटेड है। और विड्रॉल अगर आप किसी भी बैंक अकाउंट से करते हैं जो कि आगे चल के आप दिनों में करेंगे, वो लिमिटेड होगा दस हज़ार रुपये प्रतिदिन तक और बीस हज़ार रुपये प्रति हफ्ते तक, twenty thousand rupees a week and ten thousand rupees a day. तो एटीएम विड्रॉल्स को रिस्ट्रिक्ट किया गया है और ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट करी गई थी प्रधानमंत्री द्वारा। तो न, आइए नए नोट देखते हैं। इस नए नोट को एक बार ही एनालाइज करते हैं क्या क्या है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बड़ा बड़ा ये मेंशन किया गया है। पहले यही चीज़ ऊपर मेंशन होती थी upper right upper left corner में, अब इसको नीचे मेंशन किया गया है। डिफरेंस है। आप इस अशोक स्तंभ को देती देखिए, इस चीज़ को एकदम राइट हैंड साइड कॉर्नर पे ले आया गया है। ये जो मार्क्स हैं ये सारे पहले नोट्स में भी थे, अभी के नोट पे भी हैं। इसको महात्मा गांधी न्यू सीरीज कहा जा रहा है। This is considered to be the new series of Mahatma Gandhi. पुरानी सीरीज भी महात्मा गांधी सीरीज थी, अभी भी महात्मा गांधी सीरीज है। Reserve Bank of India द्वारा इशू करा गया नोट है, तो इसमें कोई डाउट नहीं है, भारतीय रिजर्व बैंक, और यहाँ पे ये चीज लिखी गई है। तो इस नोट का कलर और इस नोट का प्रेजेंटेशन चेंज हुआ है आप सभी के लिए, तो एक तरह से नया नोट एप्लीकेबल है। तो गवर्नमेंट का या RBI का, गवर्नमेंट और RBI द्वारा नया नोट निकालने का सिर्फ और सिर्फ यही मकसद है कि पुराने नोट्स का सर्कुलेशन खत्म किया जाए और नए नोट्स का सर्कुलेशन बढ़ाया जाए। आइए आपको दिखाते हैं दो हज़ार रुपये का नोट आज से पहले अनदेखा नोट किस किस तरीके का दिखेगा। वो वो कुछ ऐसा होगा, इस कलर का होगा, बैंगनी रंग का होगा, जहां पे दो हज़ार रुपये बड़ा बड़ा यहाँ लिखा हुआ है, अशोक स्तूप बना हुआ है। ये मार्क्स जो कि पहले भी हुआ करते थे यहाँ पर भी हैं। Reserve Bank of India द्वारा इशू करा गया नोट और ये भी महात्मा गांधी सीरीज के तहत ही आता है। तो आप लोग देख पा रहे होंगे काफी इंटरेस्टिंग नोट है। ये नोट का साइज थोड़ा पाँच सौ रुपए के नए नोट से बड़ा है, लेकिन क्योंकि ये हायर डिनोमिनेशन है तो ये नोट जस्टिफाइड है। तो आप ये देख सकते हैं कि दोनों की दोनों नोट्स नए नोट्स हैं जो कि इंट्रोड्यूस करेगा RBI. अनाउंसमेंट में जैसा कि मैंने आपको बताया ये चीजें करी गई थी। अब मैं आपको ये समझाता हूं कि ये मूव बैन करने का क्या इंपैक्ट पड़ेगा ब्लैक मनी होल्डर्स पे और फेक Currency होल्डर्स पे। एक उदाहरण यानी एक एग्जाम्पल के तहत मैं आपको ये चीज समझाऊंगा। तो एक इंसान है, एक बंदा है जिसका नाम है RG, his name is RG. RG बहुत ही करप्ट है और उसके पास खूब सारा काला धन है यानी कि ब्लैक मनी है। Let's say he has about 100 crore रुपए, उसके पास तकरीबन 100 करोड़ है जो कि उसने ब्लैक मनी के तहत कमाए हैं, करप्शन के तहत। अब उसके पास दो ऑप्शंस है, क्योंकि ये ब्लैक मनी है या क्योंकि ये पैसा है, या तो ये डिक्लेयर कर दे इनकम टैक्स अथॉरिटीज के सामने और इस पे टैक्स पे कर दे, या ये इसे डिक्लेयर ना करे और अपने घर पे इसे छुपा दे। He can hide the same, no payment of tax. वो टैक्स नहीं पे करेगा, इसको छुपा देगा। तो इसके पास दो ऑप्शंस हैं। He cannot store the money in banks as banks ask for income tax, tax and other issues. तो वो स्टोर करने के लिए अपने घर में एक छिपी हुई जगह, सीक्रेट प्लेस पे इस पैसे को छुपा लेता है। तो आरजी क्या करता है, सौ के सौ करोड़ रुपए अपने घर पे छुपा लेता है। सौ करोड़ इतनी बड़ी रकम है कि वो इस रकम को छोटे डिनोमिनेशन के नोट्स में, स्मॉल Currency नोट्स में नहीं रख सकता। तो ये सारे के सारे नोट को हजार रुपए के बंडल में, हजार रुपए के नोटों के फॉर्म में रखता है। तो इसके घर पे ये सेफ रहते हैं। तो हजार रुपए के नोट आप लगाइए, कितने नोट रखने पड़ेंगे। तो आरजी की खुशी की कोई सीमा नहीं है, वेरी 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 हैप्पी। और ये देख सकते हैं आप इनका चेहरा किस तरीके से खिलखिला रहा है। लेकिन आरजी ने क्योंकि करप्शन किया है और ऐसे काफी लोग करप्शन करते हैं, तो गवर्नमेंट के लिए ये चीज पता करना बहुत ही मुश्किल है कि किन-किन लोगों ने इस तरीके से अपने घर पे पैसा रखा हुआ है। ये चीज गवर्नमेंट के लिए बहुत मुश्किल है। तो आरजी के सौ करोड़ रुपए तकरीबन दस लाख नोट, हजार रुपए के दस लाख नोट उनके घर पे स्टोर्ड है। तो आरजी बहुत खुश है। गवर्नमेंट के, गवर्नमेंट के पास ये चीज पॉसिबल नहीं है कि ये पता करे कि किस-किस के पास इस तरीके से नोट है। तो अब गवर्नमेंट क्या करती है, एक ट्विस्ट लाती है आरजी की जिंदगी में। तो अब आया लाइफ में ट्विस्ट। आरजी की जिंदगी पूरी तरीके से बदल गई। तो गवर्नमेंट ने डिसकंटिन्यू कर दिए हजार रुपए के और पांच सौ रुपए के नोट। अब आरजी भैया प्रॉब्लम में है। RG has a big problem now, क्योंकि अब उनके जो हजार हजार रुपए के दस लाख नोट थे, इनकी वैल्यू हो गई है zero. They are worth nil now. तो अपने आप को बचाने के लिए आरजी के पास अब क्या ऑप्शन है, या तो आरजी बैंक के पास जाए और बैंक में जाके अपने सारे पुराने नोट डिपॉजिट करवा दे और नए नोट वहां से विड्रॉ कर ले, पाँच सौ पाँच सौ के या दो दो हजार के। तो he should exchange his one thousand rupee notes with smaller currency notes which he can't, because for exchanging money उसको उस पर प्रूफ देना पड़ेगा और उस पर टैक्स पे करना पड़ेगा सौ करोड़ का। अब आरजी के सामने बड़ी दुविधा है, बहुत संकट में हो गए हैं वो। तो इस संकट को किस तरीके से सॉल्व करा जाए, या तो इनकम डिक्लेयर कर दो या सौ करोड़ का नुकसान उठाओ, आपके पास और कोई भी ऑप्शन नहीं है। आरजी के पास और कोई ऑप्शन नहीं है। अब इसी एग्जाम्पल को दूसरी तरफ से इवैल्यूएट करते हैं। मान लीजिए आरजी ने यही चीज हजार और पांच सौ रुपए के नोट में नहीं ली होती, इतनी बड़ी रकम आरजी ने सौ सौ रुपए पचास पचास रुपए के नोट्स में ली होती। अब देखिए, अगर आरजी अपना सारा पैसा जला के नया पैसा अक्वायर करते हैं जो कि ब्लैक मनी रहता है, लेकिन इस बार वो दस और सौ रुपए के नोट्स में अक्वायर करते हैं, तो अब क्या है, पहले वो हजार हजार के दस लाख नोट लेके बैठे हुए थे, अब वो सौ सौ रुपए क्या एक करोड़ नोट लेके बैठे होंगे? इतना पॉसिबल है एक करोड़ नोट या दस करोड़ नोट? तो naturally it will become harder for him to store. इतने नोट कहाँ स्टोर करोगे, क्योंकि उसके पास पांच गुना ज्यादा नोट्स हैं या दस गुना ज्यादा नोट्स हैं पिछली बार से। तो ये ज्यादा नोट्स का मतलब है कि ये चीज नजरों में आती है और इसका स्टोरेज और इसका यूजेज दोनों ही मुश्किल होता है। तो ये सब स्मॉल डिनोमिनेशन के नोट्स की प्रॉब्लम आरजी को आती रहती है, जिसकी वजह से आरजी अब क्या करेगा, आरजी अब ब्लैक मनी नहीं जनरेट करना चाहेगा। लेकिन क्या आरजी फिर भी ब्लैक मनी जनरेट करेगा? इसको तो आरजी ही बता सकता है। अब ये समझता हूं, अब ये सम, अब ये समझते हैं कि इसके इम्प्लीकेशंस, इसका इम्पैक्ट, इसका इफेक्ट हिंदुस्तान के लोगों पे किस तरीके से होगा। पीपल ऑफ इंडिया यानी कि आप सब, आप सब सिटीजन्स ऑफ इंडिया, आपके ऊपर इसका क्या इम्पैक्ट होगा, आपको ये चीज भली भांति पता होनी चाहिए। तो पहला इम्पैक्ट जो फर्स्ट ऑब्जेक्टिव है वो ये है कि होर्डिंग स्टॉप हो जाएगी। होर्डिंग ऑफ ब्लैक मनी, काले धन की होर्डिंग या उसको होल्ड करना या उसको अपने पास रखना, ये चीज खत्म हो जाएगी। People holding such black money will be forced to put that into system और चेंज इनटू अदर डिनोमिनेशंस। जिनके पास काला धन है, जिनके पास इस तरीके के नोट हैं, अब उनको मजबूरन बैंक के पास जाके नए नोट में एक्सचेंज करवाना पड़ेगा या बड़े-बड़े डिनोमिनेशन के नोट छोटे-छोटे डिनोमिनेशन में कन्वर्ट करवाने पड़ेंगे। तो जितना ज़्यादा पैसा है, बहुत सारा पैसा बैक इकोनॉमी में वापस आ जाएगा, तो इकोनॉमी में सर्कुलेशन बढ़ जाएगा। तो पहला तो टर्म ये है या पहला इंप्लीकेशन ये है, hoarding of black money will stop. Secondly, दूसरा जो सबसे बड़ा फायदा है वो ये है कि generation, generation of new black money, जो नया ब्लैक मनी जनरेट होगा वो रुक जाएगा, स्टॉप हो जाएगा, डिक्रीज कर जाएगा। अगर बिल्कुल स्टॉप ना हो तो डेफिनेटली बहुत बड़ी मात्रा में ये चीज़ डिक्रीज करेगी। As one can not do large transaction in smaller notes, आप बड़े ट्रांजैक्शन छोटे-छोटे नोट्स में यानी कि सौ रुपये पचास रुपये के नोट में नहीं कर सकते, जिसकी वजह से आपको वो बड़े नोट्स में ही करनी पड़ेगी। तो आप ब्लैक मनी में नहीं, उसे वाइट मनी में यानी कि चेक के अमाउंट के द्वारा ही करोगे all black money circulation transaction. जैसे कि रियल एस्टेट में सबसे ज़्यादा धांधलेबाजी होती है, गोल्ड परचेज में बहुत धांधलेबाजी होती है, तो ये सब खरीदना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल हो जाएगा और मैक्सिमम करप्शन यहीं से देखा जाता था रियल एस्टेट और गोल्ड के तहत। तो दूसरा सबसे बड़ा फायदा यह है कि और नया ब्लैक मनी जनरेट करना कम हो जाएगा। रुकना तो बहुत मुश्किल है कोई भी चीज़, लेकिन डेफिनेटली कम हो जाएगा। तो दो बहुत बड़े फायदे हैं जो कि लोगों को दिखेंगे और इसकी वजह से हमारी ग्रोथ दिखेगी। तो अगले छह महीने में, साल भर में आप इंपैक्ट देख लीजिएगा, हमारी ग्रोथ भी दिखेगी और ब्लैक मनी सर्कुलेशन भी कम हो जाएगा। आप सब लोग यानी कि हम सब लोग डिसिप्लिन्ड हो जाएंगे अपने पैसों को लेकर और अपने पैसे के खर्चों को लेकर। आइए मैं आपको बताता हूं तीसरा इंप्लीकेशन क्या होगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इंप्लीकेशन है जो कि मोदी जी ने अपने स्पीच में शुरू-शुरू में बोला था। नेशनल सिक्योरिटी को कॉम्प्रोमाइज करा जाता है। कैसे करा जाता है कि पाँच सौ और हजार रुपए के फेक नोट्स, फेक नोट्स जो हमारे, जो हमारे पड़ोसी देश वाले इस कंट्री के लोगों को देते हैं और इस कंट्री के लोगों को करप्ट करते हैं यानी कि ब्राइब करते हैं फेक नोट्स देके, तो इसकी वजह से टेररिज्म बढ़ता है। तो नेशनल सिक्योरिटी इशू हो गया है। सोच के देखिए, नेशनल सिक्योरिटी इशू सिर्फ ब्लैक मनी का इशू एक ब्लैक मनी का इशू नहीं है, इकोनॉमी का इशू नहीं है, वो सिक्योरिटी का भी इशू है। तो it will be better financing terror through smuggling currency. तो जो भी लोग स्मगल करते हैं Currency, जो भी लोग मनी लॉन्ड्रिंग करते हैं, ये सारी चीज़ें बंद हो जाएंगी और ये सब चीज़ें आप भारी मात्रा में कंट्रोल कर सकते हो। तो इस डिसीजन से या इस पर्टिकुलर स्टेप से national security can also be properly secured और इट कैन बी रिस्टोर्ड। तो ये तीसरा बेनिफिट है। और चौथा बेनिफिट्स ये है कि आप अब इलेक्शंस के दौरान वोट नहीं खरीद पाओगे, आप 500-500 रुपए या जैसे भी पैसा डिस्ट्रीब्यूट करते थे नहीं कर पाओगे। एम एल एज, एम पीज इनको टिकट मिलती है, वो टिकट खरीदते हैं या वो सीट खरीदते हैं, वो नहीं कर पाएंगे। तो ये सब Currency सर्कुलेशन रुक गया है। तो यहाँ पे अब जैसे जो आने वाला यूपी और punjab का इलेक्शन है उन सब पे भारी इंपैक्ट पड़ेगा इन चीज़ों का। It will reach its peak, क्योंकि यहाँ पे सर्कुलेशन जो है वो पीक पे पहुंच जाया करता था, अब वो कुछ नहीं कर पाएंगे क्योंकि 100-100 के नोट कितने बांटेंगे। तो ये जितने भी बड़े-बड़े इलेक्शंस हैं, लोकल पॉलिटिशियंस इनको नहीं यूज कर पाएंगे और ये चीज़ खरीदना बिल्कुल ही बंद हो जाएगी, क्योंकि इसके तहत आप डेमोक्रेसी को स्टेक पे नहीं डाल सकते, तो वोट्स नहीं खरीदे जा सकते, आप अब जेन्युइन वोटर को ही वोट डालने को बोलोगे। तो ये सब चीज़ें मुश्किल होंगी लोगों के लिए वोट खरीदना, जिसकी वजह से फ्री एंड फेयर इलेक्शंस, जो कि हमारा संविधान गारंटी करता है, फ्री एंड फेयर इलेक्शंस, वो चीज़ अब हो पाएगी। तो ये सारे इंप्लीकेशंस जैसा कि आप देख सकते हैं बहुत ही फायदेमंद हैं चारों इंप्लीकेशंस हिंदुस्तान के लोगों के लिए। बट ये जो स्टेप है, ये हमारे प्राइम मिनिस्टर ने ऐसा गंभीर स्टेप, ऐसा गंभीर एक्शन, ऐसा क्यों किया? Why did he do that? So why did Mister Modi take this decision? तो यूज ऑफ हाई डिनोमिनेशन, यानी कि 500 हजार के नोट स्टोरेज के लिए आसान होते हैं, और यहाँ पे अनअकाउंटेड वेल्थ, यानी कि जो वेल्थ लोगों के नज़रों में नहीं है, जो कि टैक्स अथॉरिटीज के यानी कि सीबीडीटी की नज़रों में नहीं है, ये चीज़ यहाँ से इग्नोर्ड थी। तो सीबीडीटी का मतलब है central board of direct taxes, इनको वेल्थ के बारे में नहीं पता था, तो इसका मतलब आपने अपनी वेल्थ पे इनकम टैक्स नहीं पे करा। अगर आपने अपनी वेल्थ पे इनकम टैक्स नहीं पे करा तो ये चीज़ ऑलरेडी एविडेंट है कैश रिकवरी से कि आपने उस चीज़ को ऑलरेडी स्टोर करके रखा हुआ था, और ये चीज़ लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज देख चुकी हैं। तो हाई डिनोमिनेशन नोट्स को ईजी है स्टोर करना और इसके थ्रू ब्लैक मनी को जनरेट करना। हमारी कंट्री में एक इकोनॉमी है जो कि वाइट इकोनॉमी है, जो कि सीधे-सीधे चलती है। तो जो फाइनेंस एक्ट आता है हर साल, जिसको हम लोग लूजली बजट के नाम से जानते हैं, इसमें जो भी रिसीट्स और एक्सपेंडिचर्स दिखाए जाते हैं, इसमें प्रॉपरली वाइट मनी का सर्कुलेशन होता है। जो भी रिसीट्स होंगी वो वाइट की होंगी, जो भी एक्सपेंडिचर्स होगा वो वाइट का होगा। अब यहाँ पे मान लीजिए अगर बजट 1 लाख करोड़ का बनता है, मान लीजिए, वैसे बहुत ज्यादा का बनता है, तो जो पैरेलल इकोनॉमी चलती है, इस लाइन के पैरेलल जो इकोनॉमी चलेगी उसे ब्लैक इकोनॉमी बोलते हैं। तो ब्लैक इकोनॉमी में इस चीज का सर्कुलेशन तकरीबन 10 गुना है। तो मतलब 1 लाख करोड़ अगर गवर्नमेंट की नॉलेज में है तो 10 लाख करोड़ गवर्नमेंट की नॉलेज के बाहर है। उस चीज को ब्लैक इकोनॉमी बोलते हैं। वही रोकने के लिए इस पर्टिकुलर मूव को किया गया है। तो ये आप समझ सकते हैं कि पैरेलल इकोनॉमी जो है वो ब्लैक मनी की इकोनॉमी कितनी ज्यादा प्रॉब्लमैटिक, कितनी ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएटिंग है इस कंट्री के लिए, जिसकी वजह से हमें ज़रूरत है इस चीज़ को हम सॉल्व करें। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ कि 500 हज़ार के नोट ही क्यों, सिर्फ हज़ार का नोट क्यों नहीं हुआ, क्योंकि टोटल बैंक नोट जो सर्कुलेशन में है वो तकरीबन 40% से बढ़ गए हैं पिछले पाँच साल में। पाँच साल का मतलब है 2011 से 2016 तक सर्कुलेशन जो है वो 500 रुपए के नोट का 76% से बढ़ गया है और हज़ार रुपए के नोट का तकरीबन 109% से बढ़ा है इसी पीरियड के दौरान। तो अब सोच के देखिए, मतलब हज़ार के नोट का सर्कुलेशन सबसे ज़्यादा बढ़ा है 500 से या लोअर डिनोमिनेशन के नोट से। तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि लोग जो है वो बड़े-बड़े डिनोमिनेशन के नोट्स के पास जाते हैं। तो यहाँ पे शैडो इकोनॉमी हो जाती है इंडिया की, जो तकरीबन 23% है या उससे भी ज़्यादा है जीडीपी की मात्रा की, जो कि इकोनॉमी को करोड़ करती है और इन्फ्लेशन को बढ़ाती है। क्योंकि अगर आपके पास ब्लैक मनी है तो आप जो चाहे डिमांड कर सकते हैं, चाहे वो पेट्रोल हो, चाहे वो सब्जी हो, चाहे वो कपड़े हो। आप जहां-जहां पैसा यानी कि लिक्विड कैश एक्सेप्ट होगा आप वो सब डिमांड करेंगे, तो वो चीज़ कंट्रीब्यूट करेगी इन्फ्लेशन के लिए, वो चीज़ कंट्रीब्यूट करेगी इकोनॉमी के लिए, वो चीज़ सब चीज़ों के लिए कंट्रीब्यूट करेगी और हर जगह दिक्कत करेगी। तो ये सारी दिक्कत करने वाली चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए क्या किया गया, 500 और 1000 के नोट्स को डिसकंटिन्यू कर दिया गया। आप लोग सब बहुत ही इंटेलिजेंट रिस्पॉन्सिबल सिटीजन्स हैं, तो मैं ये चाहूँगा कि आप अपना पर्सनल डिसीजन बहुत नाप तोल के लें। एक शॉर्ट टर्म डिसीजन, एक टेम्पररी प्रॉब्लम को देखते हुए आप इस डिसीजन को ना लें कि प्रधानमंत्री ने गलत करा है या सही करा है। आप सही तरीके से सही मात्रा में डिसीजन लें और आप ये चीज़ देखें कि इसका बड़ा पर्पस या लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव क्या होगा। मुझे इंतज़ार रहेगा आप लोगों के कमेंट्स का। आप कमेंट में नीचे लिख सकते हैं, आप मुझे फेसबुक पे मैसेज कर सकते हैं। मेरा नाम है Ayush Sanghi, A Y U double S H S A N G H I. आगे आप चाहते हैं कि मैं इसी पर्टिकुलर टॉपिक पे और एक लेसन बनाऊं जहां पे हम दो हज़ार रुपये की के नोट के हायर डिनोमिनेशन के नोट के इन्फ्लेशन की बात करें, तो आप ज़रूर मुझे लिखिएगा। मैं बिल्कुल देखना चाहता हूं कि आप लोग कितने लोग इस चीज़ को सराहते हैं, कितने लोग इसके अगेंस्ट हैं, और मुझे उस चीज़ पे डिबेट करने में अच्छा लगेगा जिससे कि हमारे बीच में क्लैरिटी बढ़े। हमारा जो प्लेटफॉर्म है उसका नाम है StudyIQ. आप StudyIQ के वीडियोस देख सकते हैं। आप StudyIQ की पेन ड्राइव्स के लिए, जो कि क्लैट के लिए है, बैंक पीओ के लिए है, एसएससी के लिए है और अन्य सरकारी एग्जामिनेशंस के लिए लॉन्च करी गई है, आप उस पर सब्सक्राइब करने के लिए हमें ईमेल भी कर सकते हैं। ईमेल आईडी आप नोट करें, gaurav dot study I Q at Gmail dot com, G A U R A V dot study I Q at Gmail dot com. मेरा नाम है आयुष सांघी, आपसे मुलाकात होती रहेगी। Thank you so much for watching this video.